प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा अयोध्या को दिल्ली से डायरेक्ट हवाई सेवा और रेल सेवा से जोड़ने के बाद पीएम के संसदीय क्षेत्र वाराणसी को भी अयोध्या से डायरेक्ट बस सेवा से जोड़ने की तैयारी शुरू हो गई है। या यूँ कहें कि वाराणसी से उत्तर प्रदेश रोडवेज की अयोध्या के लिए डायरेक्ट बस सेवा शुरू कर दी गई। अयोध्या और वाराणसी अगर फ्यूचर के लिहाज से देखा जाए तो यूपी के महत्वपूर्ण टूरिस्ट सेंटर के रूप में विकसित हो रहे हैं। इसको देखते हुए अयोध्या मंदिर का जैसे उद्घाटन होने जा रहा है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मुताबिक वाराणसी से अयोध्या के लिए हर एक घंटे पर बस सेवा उपलब्ध कराने की इच्छा को देखते हुए और इसका सम्मान करते हुए ये सुविधा वाराणसी रोडवेज से शुरू की जा रही है। साथ ही साथ यात्रियों को वाराणसी और अयोध्या में दर्शन कराने के लिए बुकिंग भी प्लान हो रही है। यात्रियों को दर्शन करने के लिए बनारस से अयोध्या के बीच में बुकिंग के जरिए गाड़ी प्रदान की जाएगी ताकि सुबह चलने पर शाम तक वो अयोध्या पहुँच जाएँ। दोनों टूरिस्ट प्लेस को जोड़ने की बात हो रही है और जो भी डेवलपमेंट के कॉन्सेप्ट है और जो भी सपोर्ट हम यात्रियों को दे सकते हैं वो देने की तैयारी की जा रही है। श्रद्धालुओं को वाराणसी से पिक करके उनको अयोध्या डेस्टिनेशन तक ले जाया जाएगा और फिर वहाँ से उन्हें वापस भी लाया जाएगा। इस तरह से अयोध्या और वाराणसी के बीच की जो कनेक्टिविटी है, सड़क कनेक्टिविटी की हम बात कर रहे हैं, उसे बढ़ाया जा रहा है ताकि रिलीजियस टूरिज्म को अयोध्या और वाराणसी के लिए अधिक से अधिक बढ़ाया जा सके और इसका विस्तार किया जा सके। ये कहना है वाराणसी के रोडवेज एएम और क्षेत्रीय निदेशक गौरव वर्मा का।
अयोध्या और वाराणसी जो है फ्यूचर के लिए टूरिस्ट प्लेसेस के रूप में जनरेट हो रही हैं। इसको देखते हुए जो है अभी अयोध्या मंदिर का जैसे उद्घाटन के पूर्व हम लोग ये प्लान कर रहे हैं कि माननीय प्रधानमंत्री और माननीय मुख्यमंत्री जी के आदेशानुसार कि हम लोग इस कनेक्टिविटी को और मजबूत करें। अभी जो प्रेजेंट कनेक्टिविटी है वो दिन भर में तीन से चार बसें चलती थी। अब हम लोगों ने कनेक्टिविटी को करने के लिए हर एक घंटे पे एसी बस, हर आधे घंटे पे साधारण बस की सेवा उपलब्ध कराना शुरू किया है। इसके साथ साथ हमारा और अयोध्या क्षेत्र का समझौता इस पर करने के विचारात्मक है कि हम लोग इसको और कम करते हुए हर पंद्रह मिनट में एक सुविधा यात्रियों को उपलब्ध कराएँ। इसके साथ साथ हम लोग ये भी प्लान कर रहे हैं कि यात्रियों को दर्शन कराने के लिए बनारस अयोध्या के बीच में एक बुकिंग बुकिंग सेवा उपलब्ध कराई जाए। इसमें बुकिंग रूप में एक गाड़ी दी जाए, चाहे वो साधारण ले, चाहे टू बाई थ्री ए सी है या जनरल को लेके आए, जो मॉर्निंग में वहाँ पे लेके जाओ, शाम तक वहाँ पे टूरिज्म करा के वापस लेके आ जाए। इसको जो परिवहन निगम के नॉर्म्स है, बुकिंग नॉर्म्स, उसके हिसाब से अलॉट की जाएगी। हम लोग दोनों टूरिस्ट प्लेस को जोड़ने की बात कर रहे हैं। यहाँ हम लोग के यहाँ जो कॉन्सेप्ट है कि हम लोग का जो डिपो से बस निकली तो उनका जो स्पॉट होगा वहाँ से पिकअप करेगी और उनको डेस्टिनेशन तक लेके जाएगी, वहाँ से भी स्पॉट तक वापस लाएगी। तो हम लोग एक कनेक्टिविटी है कि उनको ईजी नॉर्म्स दिए जाएँ कि ईजी नॉर्म्स के थ्रू दोनों चीज़ों को जोड़ा जा सके और टूरिज़्म को बढ़ाया जा सके।